banka के जिलाधिकारी सुहर्ष भगत व आरक्षी अधीक्षक अरविंद कुमार गुप्ता ने शुक्रवार को सदर अस्पताल banka का निरीक्षण किया। कोविड 19 के बढ़ते संक्रमण और हालात के मद्देनजर मूलभूत सुविधाओं को लेकर सदर अस्पताल banka के विभिन्न वार्डों का निरीक्षण किया गया। मौके पर मौजूद सिविल सर्जन सुधीर कुमार महतो को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। कोविड 19 संक्रमण को देखते हुए अधिक से अधिक संख्या में लोगों का सैंपल लिया जाए एवं सभी जरूरी सुविधाएं हर हाल में मिले, इसको लेकर निर्देशित किए गए। ज्ञात हो कि कोरोना महामारी को लेकर banka जिले में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है, जिसको लेकर जिला प्रशासन की ओर से सभी प्रकार की एहतियात कदम व सावधानी बरती जा रही है। सोशल डिस्टेंसिंग व मास्क पहनने के पालन को लेकर भी निर्देश दिए गए हैं। हाल में ही हाट व बाजार एवं अन्य जगहों पर आम जनों के द्वारा लॉकडाउन के दरमियान सोशल डिस्टेंसिंग की जमकर धज्जियां उड़ाई जा रही है, जो गंभीर चिंता का विषय है। पुलिस प्रशासन की ओर से सख्ती के साथ लॉकडाउन का पालन करने के निर्देश दिए गए हैं। banka शहर के सभी क्षेत्रों में सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है ताकि बेवजह लोग इधर-उधर नहीं भटके। banka के amarpur प्रखंड में हो रही मौत से आम लोगों में बढ़ रही दहशत के मद्देनजर रेफरल अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी के प्रयासों के कारण शुक्रवार से रैपिड टेस्ट की शुरुआत अस्पताल परिसर में हो गई, जिसमें शहर के विभिन्न मोहल्ले से आए 88 लोगों की कोरोना जांच की गई, जिसमें एक मरीज पॉजिटिव पाया गया। बताते चले amarpur हटिया परिसर स्थित भगत टोला वार्ड नंबर 13 में विगत 10 दिन पूर्व दो सगे भाइयों की मौत हो गई थी। वहीं शुक्रवार की अहले सुबह मृतक दोनों भाइयों की तीसरे भाई की भी मौत हो गई। दूसरी तरफ शहर में शुक्रवार के दिन एक और दवा व्यवसायी की मौत हो गई। इसी तरह चल रही मौत के सिलसिले से मृतक के परिजनों में दहशत फैल गई है। हालांकि किसी भी युवक का कोरोना जांच नहीं किया गया था। सभी मृतक किसी न किसी बीमारी से ग्रसित थे, लेकिन फिर भी मृतक के परिजनों में दहशत फैल गई है। मामले को गंभीरता से लेते हुए अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी के नेतृत्व में एम्बुलेंस के द्वारा मृतक के परिजनों को अस्पताल लाया गया, जहां सभी का कोरोना जांच किया गया। वहीं दूसरी तरफ सीओ सुनील कुमार शाह, थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, कार्यपालक पदाधिकारी नीलम श्वेता के नेतृत्व में अधिकारियों ने मोहल्ले में बांस की बैरिकेडिंग लगाकर सील कर दिया है एवं पूरे मोहल्ले के साथ साथ amarpur शहर का कोना कोना सैनिटाइज किया गया। मामले में स्वास्थ्य प्रबंधक सुनील कुमार चौधरी ने बताया कि पॉजिटिव युवक को banka आइसोलेशन सेंटर में भेज दिया गया है। साथ ही उन्होंने बताया कि अब अस्पताल में प्रतिदिन कोरोना जांच किया जाएगा और आधे घंटे में रिपोर्ट भी दे दी जाएगी। मौके पर थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि पूरे मोहल्ले को सील कर दिया गया है। इस दौरान आवाजाही बिल्कुल बंद रहेगी। इस मोहल्ले को कंटेनमेंट जोन घोषित कर दिया गया है। banka के Fullidumer में गुरुवार की बीती रात थाना कार्यालय के ठीक सामने प्रखंड कार्यालय परिसर स्थित प्रधानमंत्री आवास कार्यालय में अज्ञात चोरों ने ताला तोड़कर करीब पचास हजार की सामग्री समेत कुछ आवश्यक कागजातों की चोरी कर पुलिस को खुली चुनौती दे दी है। उक्त घटना की जानकारी आवास कार्यालय के कार्यपालक सहायक प्रदीप कुमार पंडित को तब हुई जब उन्होंने शुक्रवार की सुबह 10 बजे अपना कार्यालय खोला। उनके अनुसार जब कार्यालय खोला गया तो उन्होंने अपना प्रिंटर आदि को अपने टेबल पर पाया। इसकी तत्काल सूचना अपने लेखापाल पंकज कुमार निराला को दी, जिसके बाद दोनों ने मिलकर जानकारी बीडीओ को दी। बताया गया कि सुबह कमरे के दरवाजे में पूर्व की तरह ताला लगा हुआ था, लेकिन अंदर सारे सामान गायब मिले। उनके अनुसार चोरों ने सभी सामान निकालकर पुनः ताला लगा दिया था। इस बाबत प्रखंड विकास पदाधिकारी विकास कुमार ने थाने में अज्ञात चोरों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। इससे पूर्व सूचना मिलते ही थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली अपने पुलिस बल के साथ चोरी की घटनास्थल का निरीक्षण किया। उक्त कार्यालय के आसपास जाकर स्थिति का जायजा लिया। थाने में प्रेषित आवेदन के अनुसार अज्ञात चोरों ने एक मॉनिटर, एचपी प्रिंटर, दो कीबोर्ड, दो माउस समेत लाभुकों के भुगतान से जुड़ी सभी दस्तावेजों की चोरी कर ली है। विदित हो कि इस तरह की घटनाएं आए दिन हो ही रही है। कार्यालय से कुर्सी की चोरी, सोलर लाइट की बैटरी की चोरी, बाइक की चोरी हो चुकी है। गौर करने वाली बात यह है कि उक्त चोरी की घटना वहां हुई जिस क्षेत्र में सीसीटीवी कैमरे भी लगे हुए हैं। प्रखंड क्षेत्र में जब भी चोरी की घटनाएं हुई है तो सीसीटीवी कैमरे खराब रहे हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय से हुई चोरी की घटना को लेकर हवा में तरह तरह की चर्चाएं भी तैरने लगी है। एक चर्चा के अनुसार प्रिंटर, बैटरी एवं अन्य सामानों की चोरी करने वाले चोरों को लाभुकों को भुगतान पंजी से क्या मतलब? यह भी क्या चोर इतना जानकार थे कि उन्होंने उक्त पंजी को ढूंढने का प्रयास नहीं किया, बल्कि सुरक्षित रैक पर रखे दस्तावेज उठा लिए और चलते बने, जैसे गुरुवार को उन्होंने ही उक्त दस्तावेज सहेज कर रखा हो। यह सवाल इसलिए भी उठ रहे हैं कि कागजातों से कहीं छेड़छाड़ या उलट-पुलट करने के लिए कोई निशान स्थल पर नहीं मिले हैं। ताला खोलना फिर चोरी को अंजाम देकर ताला पूर्व की तरह लगा देना भी लोगों को पच नहीं रहा है। हालांकि यह जांच का विषय है, लोगों को बहादुर थानाध्यक्ष पर पूरा भरोसा है और वे कम से कम उक्त चोरी की घटना की सच्चाई का उद्भेदन अवश्य करेंगे। बांका जिला के amarpur थाना क्षेत्र के केंदुआर गांव निवासी चंद्रशेखर यादव पर आधा दर्जन युवकों ने लोहे की रॉड से हमला कर दिया, जिसमें चंद्रशेखर यादव को गंभीर चोटें आई हैं। आवेदन के अनुसार बताया जाता है कि चंद्रशेखर यादव अपने ट्रैक्टर से खेत जोतकर घर वापस आया था। इसी बीच गांव के विनोद यादव, Chandan यादव, बिट्टू यादव, अनंत यादव, नीतीश यादव, शैलेंद्र यादव ने हथियार से लैस होकर चंद्रशेखर यादव के घर पर आकर खेत जोतने के लिए कहा। रात होने की वजह से चंद्रशेखर यादव ने सवेरे जोतने की बात कही। इसी दौरान चंद्रशेखर यादव को लोहे की रॉड से मारकर सर फोड़ दिया, जिससे चंद्रशेखर यादव बुरी तरह जख्मी हो गया। चंद्रशेखर यादव ने आरोप लगाते हुए बताया कि आरोपी मेरे पैकेट से पाँच हजार रुपये जबरदस्ती छीनकर फरार हो गया, जिसकी रिपोर्ट थाने में दर्ज करा दी गई है एवं आरोपियों के प्रति कानूनी कार्रवाई करने की गुहार लगाई गई है।
विनोद यादव।
क्या घटना हुआ रात में?
ट्रैक्टर से खेत जोतने के लिए कह रहा था। हम कहे कि नहीं रात हो गया अब नहीं जोतेंगे तो वहाँ जो हुआ हुआ घर पे आ करके गाली गल्ला
किस किसके साथ मारपीट हुआ?
मेरे चाचा को मारा चंद्रशेखर यादव।
चाचा का नाम? कौन कौन मारा?
Chandan यादव ने मारा रड से।
हम्म। हम्म।
और था उसमें विनोद यादव, नीतीश यादव, बिट्टू यादव, अनंत यादव, सुरेंद्र यादव।
हम्म। थाना में दिया लिखित आवेदन?
हाँ।
थाना में लिखती के आवेदन दिए हैं?
हाँ, आवेदन दे दिए और रात में जो है वहाँ।
हाँ।
banka जिला के Sambhuganj प्रखंड क्षेत्र के पैदापुर गांव के समीप पुलिया के पास ऑटो पलटने से शाहपुर गांव के पैंसठ वर्षीय किसान भुज्जी यादव पिता स्वर्गीय छट्टू यादव की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि ऑटो पर सवार दो युवक शाहपुर गांव के ही जख्मी हो गए। इस घटना के बाद ऑटो चालक हरेंद्र कुमार मौके पर से फरार हो गए। जानकारी के अनुसार कोविड 19 को लेकर राज्य में लॉकडाउन रहने के बावजूद भी बसपिट्टा गांव के हरेंद्र कुमार अपना ऑटो हर दिन की तरह सड़क पर चलाकर यात्रियों को ढोकर लॉकडाउन का खुलेआम उल्लंघन कर रहा था, जहां शुक्रवार को यात्री लेकर बसपिट्टा गांव के हरेंद्र कुमार अपने ही ऑटो से खेसर जा रहा था, जबकि शाहपुर गांव के समीप किसान भज्जी यादव भी धान रोपाई के लिए मजदूर खोजने पैदापुर जा रहा था। ऑटो चालक ने उस किसान भज्जी यादव से भी भाड़ा लेकर ऑटो पर बिठा लिया। इसी क्रम में पैदापुर गांव के पहले ही सड़क पर पुलिया के समीप अनियंत्रित गति से जा रहे ऑटो चालक ने नियंत्रण खो दिया, जिससे किसान भज्जी यादव की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि ऑटो पर सवार दो यात्री जख्मी हो गए। घटना के बाद ऑटो चालक को भागते देख दोनों यात्री भी जख्मी हालत में भागने में ही भलाई समझा। मृतक किसान को एक पुत्री नीरा देवी है, जिसकी शादी हो चुकी है। इस घटना के बाद किसान की पत्नी उर्मिला देवी का रो रो कर बुरा हाल है। सूचना पर पहुंची Sambhuganj पुलिस ने मृतक किसान भज्जी यादव की शव को कब्जे में लेकर ऑटो जब्त कर सबको पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया।